नमस्कार, आप देख रहे हैं the news, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। कोलकाता में हुए जघन्य अपराध पर किसान नेता राकेश टिकैत ने इतना अनर्गल बयान दिया है दर्शकों कि आपको सुनकर गुस्सा आएगा कि ये राकेश टिकैत हैं जिन्होंने कहा था कि मैं राजनीति नहीं करता हूं। कह रहे हैं प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है, दस दिनों से सरकार को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। कभी ममता बनर्जी से मिलते हैं, कभी विपक्षी नेताओं से मिलते हैं, केंद्र के हर बात का विरोध करते हैं और यही है राकेश टिकैत की असली सच्चाई। राकेश टिकैत ने कहा है ममता बनर्जी के राज्य में ऐसा इसलिए किया जा रहा है, BJP ये करवा रही है, BJP वहां पर राष्ट्रपति शासन लगाने की बात कर रही है क्योंकि वो वहां चाहती है कि राष्ट्रपति शासन लगे और पूरे पश्चिम बंगाल को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। जहां जहां BJP के राज्य में रेप होती है, अमरोहा में हुआ दलित के साथ अत्याचार, बिजनौर में हुआ, वहां पर BJP क्यों नहीं आगे आकर बोलती है। राकेश टिकैत ने यह कहा है दस दिनों से प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है। बड़ी खबर, राकेश टिकैत ने जघन्य अपराध पर अपना शर्मनाक चेहरा पूरे भारत के सामने प्रदर्शित किया है और राकेश टिकैत को जरूर इसके लिए आलोचना का शिकार बनना पड़ेगा। आपको बता दें, उन्होंने कहा है कि सरकार को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, BJP शासित राज्यों में ऐसी घटनाएं होती हैं तो कोई सवाल नहीं पूछता है। ये वही राकेश टिकैत है दर्शकों जिन्होंने कभी कहा था यहाँ पे कि BJP के राज में सब कुछ देश में बर्बाद हो गया है। किसान नेता है लेकिन भड़काने की पूरी कोशिश इनकी तेज रहती है, इनको इनकी आदत है। और बता दें आपको, यहाँ पर अगर बातचीत करें तो आरजीकर अस्पताल में जो अपराध हुआ है उस पर सभी नेता चुप्पी तोड़ रहे हैं और इसी के तहत दोषियों को सख्त से सख्त कार्रवाई दिलाने के लिए मांग की जा रही है, प्रदर्शन तेज किए जा रहे हैं। और इसी बीच जो बेटी के साथ हुआ, महिला डॉक्टर के साथ हुआ, इतना जघन्य अपराध, मतलब सोचकर भी रूह कांप जाती है। पश्चिम बंगाल में एक बार भी राकेश टिकैत ने इसकी आलोचना नहीं की, बल्कि तारीफ कर रहे हैं। ये एक तरीके से तारीफ है जो राकेश टिकैत करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, राकेश टिकैत ने साफ कह दिया है कि कोई सवाल यूपी में क्यों नहीं पूछता है। उन्होंने कहा है कि जो दरिंदगी हुई है उस पर जो दरिंदगी हुई है उस पर जब उनका बयान लिया गया तो कहते हैं कि BJP शासित राज्यों में ऐसा होगा तो कुछ नहीं होगा। मणिपुर में अब देखिए फिर ले दे के मणिपुर में ये पहुंच गए, ये सेम निभा रहे हैं रोल विपक्षी नेताओं की तरह। आपको बता दें कि विपक्षी नेताओं की तरह ये मणिपुर का रोल निभा रहे हैं। विपक्षी नेता जैसे विपक्ष के नेता जैसे मणिपुर पर पूछ रहे थे, वैसे ही पूरा का पूरा विपक्ष बनने की ये कोशिश कर रहे हैं। कह रहे हैं मणिपुर में घटना हुई है, किसी ने सवाल जवाब नहीं किया है, इसके पीछे सरकार गिराना, राष्ट्रपति शासन लगाना मकसद है। दर्शकों, Special task force supreme court के द्वारा गठित हो गया है। अब पूरा पता लगाया जाएगा, जांच किया जा रहा है, हर लेवल पर उच्च स्तरीय जांच हो रही है। या क्या इसके पीछे कोई बड़े मगरमच्छ हैं? क्या उस रेप की घटना में जो जो लोग शामिल थे वो सामने नहीं आ पा रहे हैं? केवल एक ही आरोपी संजय गिरफ्तार हुआ है और इसी के तहत बार बार ये सवाल पूछा जा रहा है कि आखिर कौन लोग थे ममता के काल में, आखिर कैसे सात हजार लोग तोड़फोड़ करने के लिए पहुंच जाते हैं। ममता के राज में डॉक्टर बिटिया सुरक्षित नहीं है, ममता के राज में संदेश खाली का मैटर होता है और यही वजह है कि ममता बनर्जी से इस्तीफा मांगा जा रहा है। इसी के मद्देनजर राज्यपाल सीवी आनंद बोस, जो कि कलकत्ता जो कि पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं, उन्होंने गृह मंत्री से भेंट की है, उन्होंने राष्ट्रपति से भेंट की है और पश्चिम बंगाल की घटनाओं से अवगत कराया है। किसी भी राष्ट्रपति को, आपको बता दें, धारा तीन सौ छप्पन के तहत यह अधिकार होता है कि वो राष्ट्रपति शासन किसी भी राज्य में बिगड़ते कानून हालात को लेकर लगा सकते हैं और यही वजह है कि बार बार राष्ट्रपति से मिलने के बाद ये बातें हो रही हैं। आपको बता दें, राकेश टिकैत ने यह भी कहा कि दलित बेटी के साथ अमरोहा और बिजनौर बिजनौर में भी घटना हुई है, वहां क्यों नहीं ऐसा किया जा रहा है? देश में रेप हत्या के लिए कानून है, देश संविधान से चलेगा। उन्होंने बांग्लादेश, अब देखिए राकेश टिकैत का एक और भांडा फोड़ हो रहा है। इन्होंने दर्शकों भारत के खिलाफ आंदोलन किया है तेज। क्या कह रहे हैं? बांग्लादेश जैसे हालत यहाँ भी होंगे, लोग गुस्से में हैं, ये ढूंढे नहीं मिलेंगे। बांग्लादेश की सत्ता पर पंद्रह साल से काबिज सरकार, विपक्ष के नेताओं को जेल भेजा। देखिए विपक्षी नेताओं को जेल भेजा जा रहा है, इस पर राकेश टिकैत का बड़ा बयान। विपक्ष के नेताओं को जेल भेजा जा रहा है, मतलब देखिए इनके हिसाब से जो शराब घोटाला करते हैं, जो जमीन घोटाला करते हैं, जो यहाँ पर राशन घोटाला करते हैं, उनको जेल ना भेजा जाए, जेल ना भेजा जाए, समाज में ये कुरीतियां करते रहें और राकेश टिकैत जैसे लोग कहेंगे कि विपक्ष को निशाना बनाया जा रहा है, विपक्षी नेताओं को जेल भेजा जा रहा है। अब वो सब जेल में है, यहाँ भी ऐसा ही होगा। बोले हमसे चूक हुई है, ट्रैक्टर लेकर जब हम Delhi गए थे तब किसानों को बहलाकर लाल किला ले गए, यदि पच्चीस लाख किसान पार्लियामेंट चला जाता उस दिन ही ये काम हो जाता। मतलब देखिए पार्लियामेंट में ये भड़काऊ भाषण दे रहे हैं पार्लियामेंट के लिए। ये पश्चिम बंगाल की स्थिति नहीं, ये बांग्लादेश की स्थिति भारत में लाना चाहते हैं। ये है राकेश टिकैत की सच्चाई। कह रहे हैं कि बांग्लादेश जैसी स्थिति देश की होगी और हमें तो पच्चीस लाख किसान लेकर पार्लियामेंट के अंदर चला जाना चाहिए था। मतलब शेख हसीना के साथ जो हुआ, उनके बैग्स को लेकर उन लूटपाट किया गया, प्रधानमंत्री आवास में यहाँ दंगाकारी घुस गए, आंदोलनकारी घुस गए और ये स्टूडेंट्स नहीं थे। वहां पर जिस तरीके से कट्टरपंथियों ने जो हमला किया था, आपको बता दें उस पर राकेश टिकैत का बयान आया कि जो बांग्लादेश में हो रहा है वही होना चाहिए। मतलब इतना शर्मनाक बयान ये दे रहे हैं, ये लगता ही नहीं है कि देश में ये किसान के नेता हैं, इनको किसान कौन कहता है। और बता दें आपको, इनसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आपको किसान कौन कहता है, आप तो एक राजनीतिक हैं और आप राजनीति करने के लिए केवल आए हैं और बार बार आंदोलन में आपका बड़ा चेहरा आता है। आपको बता दें ट्यूबवेल में कह रहे हैं कि मीटर लगा तो उखाड़ फेंकेंगे।
एक और चेतावनी सरकार को दे रहे हैं, कह रहे हैं किसान उसको उखाड़ फेंकेंगे, सम्मान के साथ बिजली मीटर ट्रैक्टर ट्रॉली में भरकर बिजली दफ्तर पहुंचाएंगे। सरकार कर रही है कि फ्री बिजली और विभाग लगा रहा है किसानों की ट्यूबवेल पर मीटर, हमें मीटर मंजूर नहीं है, बड़ा आंदोलन करना पड़ेगा, जरा किसानों से थोड़ी और छेड़खानी करने दो, आंदोलन से इलाज होगा। एक बार फिर से राकेश टिकैत ने भड़काने की कोशिश की है कि आंदोलन से इलाज होगा। अब देखिए किस तरीके से बेहूदगी वाले बयान पर राकेश टिकैत का भांडाफोड़ हो रहा है और यही वजह है कि बार बार राकेश टिकैत का बयान ऐसा अनर्गल सामने आता रहता है। ये पहली बार नहीं है। हालांकि पश्चिम बंगाल की स्थिति अब काबू में करने की केंद्र पूरी कोशिश कर रही है और पश्चिम बंगाल में जो रेप आरोपी हैं उनको नहीं बख्शा जाएगा। बार बार सरकार रिपोर्ट ले रही है और सरकार मतलब ममता बनर्जी सरकार नहीं, केंद्र सरकार रिपोर्ट ले रही है। पश्चिम बंगाल में जबरदस्त तरीके से लोग सड़कों पर हैं और पूरे देश में सड़कों पर है, विदेश तक में सड़कों पर लोग हैं। और बता दें आपको, बांग्लादेश की स्थिति पर विदेशों में हिंदू एकजुट हुए। यही वजह है कि बार बार ममता बनर्जी हर बात से डर रही हैं। बांग्लादेश की जो स्थिति हुई, अब पश्चिम बंगाल में रेप और मर्डर हो गया, इस तरीके से जघन्य अपराध हुआ और इतने बर्बरता से महिला डॉक्टर के साथ दरिंदगी की गई है, जिसमें ममता बनर्जी को खुद से इस्तीफा देना चाहिए। ये ऐसा वहां की जनता लगातार मांग कर रही है। अब देखिए, ममता बनर्जी भले सामने नहीं आ रही हैं, लेकिन इतना तो तय है कि पश्चिम बंगाल में कोई महिला सुरक्षित नहीं है। अगर महिलाएं वहां सुरक्षित होती तो ये हालात नहीं होते जो आज पश्चिम बंगाल के हालात ममता बनर्जी के राज में हो गया है। मां माटी मानुष का बयान देने वाली, मां माटी मानुष के नारे लगाने वाली ममता बनर्जी आज कटघरे में हैं और इतनी महिलाओं के साथ दरिंदगी पर उनके ऊपर खुद आरोप लग रहे हैं कि ममता बनर्जी ने पूरे पश्चिम बंगाल को धराशायी करके रख दिया है। और अब देखिए यहाँ पर BJP के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला क्या कह रहे हैं पश्चिम बंगाल की स्थिति के लिए, जरा सुनिए।
आज जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के सामने हियरिंग हुई उसमें एक बात स्पष्ट है कि ममता बनर्जी की सरकार बेटी को न्याय दिलाओ नहीं, केवल और केवल सच दबाओ, सबूत मिटाओ और बलात्कारी बचाओ कर रही थी। और सुप्रीम कोर्ट के सामने खुलकर आ गया कि कैसे एक व्यापक व्यवस्थागत संस्थागत तरीके से कवर अप करने का पूरा प्रयास किया गया। सुसाइड की शक्ल दी गई पहले, प्रिंसिपल ने तुरंत पेरेंट्स को किस प्रकार से बॉडी नहीं दिया, जिस प्रकार से वहां पर उनको घंटों तक इंतजार करवाया गया। हमने देखा है कि एफ I R के रजिस्ट्रेशन में भी डिले करवाया गया और पेरेंट्स को किसी भी तरीके से मदद नहीं की गई। उल्टा हमने ये भी देखा कि स्टेट गवर्नमेंट का जो रोल रहा वो इस प्रिंसिपल को प्रमोट करने का रहा। स्टेट गवर्नमेंट का जो रोल रहा वहां सबूत मिटाने के लिए कंस्ट्रक्शन काम करवाने का रहा। पांच हजार गुंडे घुस जाते आरजीकर मेडिकल कॉलेज में और वहां की पुलिस कुछ कर नहीं पाती। यह सवाल हाई कोर्ट ने भी पूछे, यह सवाल पीड़िता के मां बाप ने भी पूछे। अब सवाल यह बनता है कि ममता बनर्जी क्या जिम्मेदारी उठाते हुए इस्तीफा देंगी, या अब भी वो कभी किसी और को दोष, कभी धरने का ड्रामा करना और कभी कोलकाता पुलिस और बंगाल की पुलिस का इस्तेमाल लोगों की आवाज दबाने के लिए किया जाएगा? लोगों को, डॉक्टर्स को, आम नागरिकों को अपनी आवाज उठाने के लिए समन और नोटिस भेजा जा रहा है। इनके मंत्री उदयन गुहा बोलते हैं उंगली तोड़ दूंगा। इनके सांसद बोलते हैं कि ये बेटियां जो प्रोटेस्ट कर रही है ये बॉयफ्रेंड के साथ जाएंगी। ये इस प्रकार की मानसिकता का परिचय दे रहे हैं। तानाशाही मानसिकता भी है, तालिबानी मानसिकता भी है और बलात्कारी बचाओ मानसिकता भी है। पर दुख की बात यह है कि जो संविधान बचाने की बड़ी बातें और लड़की हूं लड़ सकती हूं की बड़ी बातें करते हैं, आज वो Rahul Gandhi, प्रियंका वाड्रा, खड़गे जी, सोनिया जी, India अलायंस के नेता कहीं पर दिखाई नहीं देते। कम से कम सुप्रीम कोर्ट के इस हियरिंग के बाद उनको अपने मुख से कुछ शब्द ममता बनर्जी के इस्तीफे के लिए निकालने चाहिए।
तो पश्चिम बंगाल की स्थिति के लिए आपने देखा, BJP नेता शहजाद पूनावाला ने एक बड़ी मांग की है और कह रहे हैं बार बार कि कैसे रेप जिसके साथ हुआ है उनको डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। और देखिए, अब देखने वाली बात होगी कि इतनी ज्यादा आलोचना होने के बाद क्या ममता बनर्जी इस्तीफा देती हैं या फिर इस्तीफे से बौखलाती हैं, जो वो कह रही हैं, रैलियां निकाल रही हैं, लेकिन कोई उपाय नहीं है। उनके मन में ऐसा कभी भी नहीं था कि वो रैली निकालें। उन्होंने रैलियां केवल विपक्ष के नेताओं को खुश करने के लिए और तुष्टिकरण के आरोप में जब वो घिरती हैं तब करती नजर आती हैं। अब देखने वाली बात होगी कि ममता की रैली का असर क्या, खैर पश्चिम बंगाल में तो असर नहीं है, लेकिन हाँ सुप्रीम कोर्ट में ममता बनर्जी के खिलाफ आवाज तेज की जा रही है। रिजल्ट क्या होगा, नतीजा क्या होगा, वो भी हम आपको बताएंगे। शुक्रिया।